क्या आप जानना चाहते हैं कि जो अभ्यर्थी टीईटी पास कर चुके हैं, उनके लिए बहाली प्रक्रिया कब शुरू होगी? क्या आप जानना चाहते हैं 19500 पदों के लिए बहाली प्रक्रिया कब शुरू होगी? तो देखते रहिए इस वीडियो को अंत तक। हेलो दोस्तों, मैं सम्राट सर। आज की इस वीडियो में आप जानेंगे कि जो अभ्यर्थी टीईटी पास कर चुके हैं उसका बहाली सुप्रीम कोर्ट के आदेश के बाद ही शुरू होगी। इसके बारे में शिक्षा मंत्री कृष्ण नंदन वर्मा ने क्या कहा है, आइए जानिए पूरे न्यूज को। पटना विधान परिषद में शिक्षा मंत्री कृष्ण नंदन वर्मा ने कहा कि सुप्रीम कोर्ट का आदेश आने के बाद ही शिक्षकों के खाली पड़े पदों पर बहाली की प्रक्रिया शुरू की जाएगी। अभी प्रारंभिक स्कूल में एक लाख उनासी हजार और क्लास छः से आठ तक माध्यमिक स्कूलों में तिहत्तर हजार नौ सौ पैंसठ पद शिक्षकों के खाली पड़े हुए हैं। इन पदों को भरने की कवायद सर्वोच्च न्यायालय का फैसला आने के बाद ही शुरू की जाएगी। समान काम पर समान वेतन मामले में हाई कोर्ट के आदेश के बाद शिक्षक बहाली की प्रक्रिया ठहर गई है। इस आदेश के बाद 19,500 शिक्षकों की बहाली अंतिम चरण में चल रही है, उस पर भी विराम लग गया है। फिलहाल यह मामला सुप्रीम कोर्ट में चल रहा है। आदेश आने के बाद बड़ी संख्या में वैकेंसी निकालकर बहाली की जाएगी। इस मामले को ध्यानाकर्षण के माध्यम से देवेश चंद्र ठाकुर ने उठाया था। मंत्री के जवाब से असंतुष्ट होकर जदयू के नीरज कुमार, दिलीप कुमार चौधरी समेत अन्य कहने लगे कि हाईकोर्ट के आदेश में शिक्षकों की बहाली पर रोक लगाने की बात नहीं कही गई है। हंगामा ज्यादा होने पर डिप्टी सीएम सुशील कुमार मोदी ने कहा कि 27 मार्च को सुप्रीम कोर्ट का फैसला इस मामले में आने वाला है, इसके बाद बहाली की प्रक्रिया शुरू हो जाएगी। सदस्यों से आग्रह है कि इतना इंतजार किए तो थोड़े दिन और रुक जाए। सदस्यों का कहना था कि टीईटी की वैलिडिटी समाप्त होने में एक वर्ष ही शेष है, ऐसे में कई अभ्यर्थियों की उम्र सीमा ही समाप्त हो जाएगी। अब जो बहाली की प्रक्रिया है सत्ताईस मार्च के बाद ही शुरू होने की संभावना है। अगर यह वीडियो आप लोगों को पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। अगर इस प्रकार की न्यूज़ चाहिए तो इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।